खरगोन नगरपाली का चुनाओ परिणाम के करित 23 दिन बाद नगरपाली का अधिक्ष उपाधिक्ष का इंतजार खत्म हुआ यहां भाजपा की छाया जोशी को 23 और कॉंग्रेस को 4 मत मिले परिशत में भाजपा के 8 पार्षत चुने गए हैं मतदान में 5 मत अधिक मिले, 6 मत आमान्य हो गए शनिवार को खरगोन और बढ़वान अगरपालीका के अधिक्ष उपाधिक्ष का चुनाओ हुआ जिसमें दोनों निकायों में भाजपा के अधिक्ष और उपाधिक्ष चुने गए खरगोन के 33 वार्ड वाली परिशत के लिए स्वामी विएकानन सभागार में सुबह 10 बजे चुनाओ प्रक्रिया शुरू हुई यहां भाजपा की 6 जोशी को 23 और कॉंग्रेस को 4 मत मिले परिशत में भाजपा के 8 पार्षत चुने गए हैं मतदान में 5 मत अधिक मिले 6 मत अमान्य हो गए इसी तरह उपाधिक्ष चुनाओ में त्रिकोणी मुकाबला रहा भाजपा से भोलू कर्मा को 19 कॉंग्रेस से हीरा पर्मार को 4 और निदली पार्षत वारिश शोबे को 18 मत मिले जबकि 2 मत अमान निगोशित किये गए भाजपा के भोलू कर्मा उपाधिक्ष निर्वाचित हुए निर्वाचन प्रक्रिया पिठासीन अधिकारी की मौझूदगी में संपन हुई पिठासिन अधिकारी ने अधिक्ष उपादिक्ष को जीत के प्रमान पत्र प्रदान किये इसी तरह बढ़वा निकाय में भाजपा के राकेश गुपता, अधिक्ष और राजस जैसवाल उपादिक्ष तुने गए खरगौन से जैंत गुपता की रिपोर्ट जिस प्रका से देश की सवा सव कुरौद से जादा जनता जिस विकास की रहा पर चलना चाहिता है, एक नए कलियुक की यूग की शिरूआत होने वाली है हों लगता पड़ का जारी है कारेकर्ताहों में उत्साहँ लिशित्वर पर गारेशर्ता जिनकोफ खूश है कि जिस प्रकार से मदभविदेश सरकार माननी शिवराज जी की नीचे तक जिटी चिनहीत इसली यूड़नया चला रहे है प्रदार पर देश की सरकार भी काम कर रही है और नीचे तक हर चुटी-चुटी यूड़नाओं पहलेकर जंदा गीत में काम कर रही है और नीचे दीख रहा है कि गरीग को अगर खत्र धकने के लिए जगह नहीं है तो उसको प्रधान मंत्री आवास के मातने से नगरों में ध सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें झाल